जो करेगा ये काम हो जाएगा रातों रात मालामाल। ज्योतिष की लाल किताब में लिखित उपाय देखने और पढ़ने में सरल और छोटे लगते हैं, लेकिन ये अत्यंत ही शीघ्र प्रभाव देने वाले होते हैं। इस वीडियो में हम लाल किताब के कुछ ऐसे खास उपाय आपको बताएंगे। इन उपायों में से कुछ उपाय भी कम से कम 60 दिन तक श्रद्धा पूर्वक किए जाएं तो आश्चर्यजनक रूप से चमत्कारी व लाभकारी परिणामों की प्राप्ति होती है। आपके पास पैसे नहीं टिकते, घर में कंगाली रहती है, आपका काम में मन नहीं लगता या धन में वृद्धि नहीं होती है, तो आप इन उपायों को अपना सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी का आप पर आशीर्वाद बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। नंबर एक, किसी भी महत्वपूर्ण कार्य को शुरू करने से पहले अथवा यात्रा पर निकलने से पूर्व गुड़ खाकर पानी पिएं। नंबर दो, घर में बड़ी बुजुर्ग महिलाओं, दादी माँ, चाची, बुआ आदि को समुचित सम्मान सेवा द्वारा प्रसन्न रखें। नंबर तीन, घर में गाय पालें और उसकी यथासंभव सेवा करें, परंतु वह गाय काले रंग की होनी चाहिए, सफेद नहीं। नंबर चार, रात को सोते समय पांच कागजी बादाम को सिरहाने रखें और दूसरे दिन उन्हें ले जाकर देव मंदिर में दान कर दें। नंबर पांच, घर में अगर गाय भैंस हो तो उसके दूध का उपयोग स्वयं करें या परिवार वाले करें। इस दूध का विक्रय किसी भी हालत में ना करें। नंबर छह, गर्मी के दिनों में रास्ते पर पथिकों के लिए ठंडा जल पीने की व्यवस्था करें। नंबर सात, चांदी की दो ठोस गोलियों को अपने पास सदैव रखें। नंबर आठ, तंदूर में सिकी रोटी में गुड़ मिलाकर पालतू कुत्तों को खिलाएं। नंबर नौ, त्रिधातु सोना, चांदी और तांबा से विधि पूर्वक निर्मित अभिमंत्रित पवित्री दरिद्रता नाशक मुद्रिका अपने दाहिने हाथ की अनामिका उंगली में गुरुवार को धारण करें। यह मुद्रिका अद्भुत चमत्कारी होती है। नंबर दस, चांदी की बिना जोड़ वाली अंगूठी तर्जनी उंगली में पहने रखें। नंबर ग्यारह, घर में तोता, मैना आदि को पालें या बाहर के पक्षियों को भी बुलाकर उन्हें खिलाएं पिलाएं। नंबर बारह, पन्ना या हीरा में से कोई एक रत्न अंगूठी में जड़वाकर धारण करें। नंबर तेरह, घर के किसी कोने में चांदी का एक चौकोर टुकड़ा गाड़ दें। नंबर चौदह, अपने वेतन का एक निश्चित अंश पहले निकालकर तिजोरी, लॉकर या पर्स में रखें और इसे खर्च ना करें। नंबर पंद्रह, प्रतिदिन स्नान आदि से निवृत्त होकर नाभि में केसर का तिलक लगाएं। नंबर सोलह, मंदिर में जाकर प्रतिदिन गर्भगृह या उसके परिसर में पोंछा लगाएं। नंबर सत्रह, लाल रंग की तैतालीस गुंजाओं को सोने के एक टुकड़े या किसी आभूषण के साथ पीले कपड़े में बांधकर अपने घर में किसी पवित्र स्थान पर रखें। नंबर अठारह, सांप को कभी न मारें, बल्कि उसके बिल के पास जाकर चांदी के कटोरे में दूध रखकर आएं। नंबर उन्नीस, सरसों का दीपक देव मंदिर में जलाएं या उसकी व्यवस्था करें। नंबर बीस, भोजन के पूर्व गोग्रास निकालकर गाय, कौवा या कुत्ते को खिलाएं।
नंबर 21, गौशाला में जाकर गाय के गले में पीतल की घंटियां बांधें। नंबर 22, पत्नी के मस्तक पर स्वर्णाभूषण करवाएं। नंबर 23, प्रतिदिन बुजुर्गों के चरण स्पर्श करें और उनका आशीर्वाद ग्रहण करें। नंबर 24, रसोई घर के लिए उपयोगी लोहे की वस्तुएं जैसे तवा, कढ़ाई, करछुल, छलनी आदि का अभावग्रस्त लोगों में दान करें। नंबर 25, कौवों और काले कुत्तों को मीठी रोटी खिलाएं। नंबर 26, किसी भी पशु पक्षी का शिकार ना करें। नंबर 27, स्नान करते समय थोड़ा दूध पहले मस्तक पर रखें। नंबर 28, आप स्वयं भी कोई ना कोई स्वर्ण आभूषण शरीर पर अवश्य धारण करें। नंबर 29, 400 ग्राम धनिया बहती नदी के जल में प्रवाहित करें। नंबर 30, घर आंगन में हरे पौधे के गमले तथा तुलसी का पौधा अवश्य रखें। नंबर 31, भोजन बन जाने के बाद चूल्हे की आग को बाहर निकालकर पानी की बजाय दूध से बुझाएं। नंबर 32, एक लोटा गंगा जल से भरकर तथा उसके अंदर चांदी के दो सिक्के डालकर ढक्कन लगाकर घर में रखें। नंबर 33, रात को सोते समय सिरहाने एक गिलास में पानी भरकर रखें और सुबह उठकर बिना मुंह धोए उसे पी लें। नंबर 34, असली मूंगा रतन का एक टुकड़ा हमेशा ही सिरहाने तकिए के नीचे रखकर रात में सोएं। नंबर 35, पैरों के दोनों अंगूठों में चांदी का छल्ला पहनकर रहें। नंबर 36, दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली में सोने की अंगूठी धारण करें। नंबर 37, कान छिदवाकर उसमें सोने के कुंडल धारण करें। नंबर 38, घर में कुत्ता पालें और उसकी सुख सुविधाओं का ध्यान रखें। नंबर 39, काली चींटियों को चीनी मिश्रित आटा खिलाएं। नंबर 40, कभी किसी को धोखा देने की नीयत न रखें। नंबर 41, एक सूखा नारियल शनिवार को बहती नदी के जल में प्रवाहित करें। नंबर 42, कुंवारी कन्याओं की समय समय पर पूजा करें और उन्हें दूध, चावल, चांदी का दान देकर उनका आशीर्वाद लें। नंबर 43, हनुमान चालीसा या सुंदरकांड रामायण का प्रतिदिन पाठ करें। नंबर 44, काला सुरमा खुली शीशी में रखकर किसी एकांत स्थान में जाकर जमीन में गाड़ दें। नंबर 45, प्रत्येक शनिवार हनुमान जी के मंदिर जाकर हनुमान जी की प्रतिमा को सिंदूर का लेप लगाएं। नंबर 46, एक पैग शराब भैरव या काल भैरव के मंदिर में जाकर उन्हें अर्पित करें। नंबर 47, किसी कूप या तालाब में प्रति शनिवार को लगातार तांबे का एक सिक्का गिराएं। ध्यान रखें आपको कोई देखने ना पाए। नंबर 48, तीन अंधे व्यक्तियों को घर पर बुलाकर हर शनिवार को भरपेट खिचड़ी खिलाएं। नंबर 49, नारियल के ऊपर एक छेद बनाकर उसे तिल और चीनी से भर दें और एकांत स्थान पर जमीन के अंदर इस ढंग से गाड़ दें कि उसका ऊपर वाला छेद जमीन से कुछ ऊपर रहे, वह ढकने ना पाए। नंबर 50, प्रतिदिन काले कौओं को अपने भोजन में से ग्रास निकालकर खाने को दें।
नंबर इक्यावन, अगर आप धन संबंधी समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो आप 21 शुक्रवार तक 9 वर्ष की आयु तक की पाँच कन्याओं को खीर और मिश्री का प्रसाद खिलाएँ, आपकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। नंबर बावन, अगर आपके हाथ में पैसा नहीं टिकता है, जेब खाली रहती है, तो अपने सिरहाने तांबे का एक पात्र रखें और उसमें लाल चंदन डाल दें। अगले दिन सुबह उसे तुलसी के पौधे में चढ़ा दें, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। नंबर तिरपन, अगर आप कैरियर या व्यापार में किसी तरह की परेशानी झेल रहे हैं तो कुत्ते को रोटी खिलाना उत्तम रहता है। ऐसा करने से आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। नंबर चौवन, लाल किताब के अनुसार अगर आपके घर में किसी कन्या के विवाह में बाधा आ रही हो तो हर सोमवार को ओम सोमेश्वराय नमः मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव को दूध, जल, बेलपत्र अर्पित करें। आपकी इस समस्या का भी समाधान हो जाएगा। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।